अगर्म गर्म टेक न्यूस हमेशे की तरह आ गई है और सबसे पहले आप सभी लोगों को मेरी तरफ से हैप्पी लोरी बहुती ब्यूटिफुल फेस्टिवल है पुरे देश में सेलिबिरेट किया जाता है यही एक खास पैचान है हमारे देश की कि हम सब मिलके एक हो जाते है इस वक्त और मिलके सेलिबिरेट करते है यही एक यूनिटी है जो हमें हमेशे बनाये रखना है बहुत बहुत शुब कामना है फिर से आपको मेरी तरफ से दो मिलियन सब्सक्राइबर्स होने वाले है सिफ दस हजार सब्सक्राइबर बाकी है सब्सक्राइब कर लेना प्यार तो लेके आगया हूँ विडियो पसंद आएगी लाइक करना और फड़ा वट से आज की रेक्नूस शुरू करते हैं तो पहले के बात करते हैं यहाँ पर एमेजॉन से एमेजॉन ने अपने 2020 के सबसे पहले सेल को अनाउंस कर दिया है ग्रेट इंडियन सेल जो 19 जनवरी से शुरू होगा और 22 जनवरी तक चलेगा इसमें बहुत सारी कंपनी जैसे की फोन पर चेस करने के लिए तो थोड़े दिन रुख जाईए 19 जनवरी को अमेजॉन पर चले जाना क्या पता आपको जो लेना है वो आपको कम भाव में आपर मिल जाएगा काफी डिसकाउंट से और कैश पेक से एम आई वगेरा बहुत कुछ मिल रहा है तो आप उस दिन जाके वहाँ पर चेक आउट कर लेना तो यहाँ पर दोस्तों वन प्लस के दरफ से कमाल की ख़बर आ रही है और आज चाइना में वन प्लस ने अपनी स्क्रीन टिकनोलोजी को अनौंस कर दिया है जो बहुत ही कू 2020 में गलास बैक एक नया एलेक्ट्रोक्रॉमिक पैनल को अनौंस किया था जो बहुत ही कूल लग रहा था कॉंसेप्ट शोकेस किया था अब उन्होंने स्क्रीन टिकनोलोजी लेकिया गए जिसमें आपको 120 हर्ट्स रिफ्रेश रेट मिलता है 2K रेजलूशन है OLED वाले डिस् जैसे कि 120 हर्ट्स रिफ्रेश रेट वाले स्क्रीन तो है लेकिन 240 हर्ट्स तक आपको सैंपल रिफ्रेश रेट मिलता है ऐसा उन्होंने वहाँ पर बता है तो यह जो स्क्रीन टिकनोलोजी जो बहुत ही कूल लग रही है बहुत ही पाउफुल लग रही है और यह हमें वोफ पहली खबर की बात करेगे जो सबसे पहले इंडिया से निकल करा रही है वो यह कि Samsung Galaxy M30s में आपको बहुत ही जल्दी Android 10 और One UI 2 जो वो देखने को मिलने वाला है अगर आप M30s यूज करते कुछ ही दिनों की बात है क्योंकि यह अभी रिसेंड़ी Wi-Fi Alliance Certification पर लिश्ट और एक एक्ट्र चुक टाउट है मुझे लगता है वो फ्लेश लाइट होगा पांच कैमरा तो नहीं देगा उस प्राइस में हाथ तो कुछ इस तरगे का है बाकी और और कुछ खास इंफोर्मेशन अभी नहीं आईए उसके अलावा दोस्तों Samsung Galaxy S20 Plus 5G पहली बार S20 series का ना है और बूट एनिमेशन भी आप देख सकते हैं आपके आखों के सामड़े तो यह कंफर्म्ड है कि यह लाइव इमिजे से वैसे पिछे देखेंगे गौर से तो लिखा हुआता है कि नो फोटोस नो लीग्स जिसने भी लिया है रहे फुल गट्स है फुल ठालाला ठाला ठा लिखती है तो बहुत करक काम यहां पर सैमसंग कर रहा है और साथ में जो ग्यालेक्सी ब्लूम जोन का ट्लैम शेल्ट है फोल्डेवल फोन था वह सिफ कोड़नेम था असली नाम होगा सैमसंग गलेक्सी जेड और शायद फ्लिप ऐसा करके मुझे लगता है यह होगा तो सै रेडमी के 30 5G जो वेरियेटे वो हमें इंडिया में बहुत जल्दी देखने को मिल सकता है क्यूंकि अभी रिसेंटली बी आईएस सर्टीफिकेशन पर लिष्ट हुआ है इंडियन सर्टीफिकेशन है उस पर लिष्ट हो गया इसका मतलब बहुत जल्दी रेडमी के 30 5G भी कि कुछ patents यहाँ पर कुछ renders निकल करा चुके जहाँ पर आप देख सकते हैं काफी unique लग रहा है three side आपको curved display मिल रही है उपर नीचे right और left में must आपको bezels दिखरे है उसमें शायद camera बगरा हो गया जो भी होगा और यह curved होके पीछे की तरफ जाएगा ऐसा जैसे कि Mi Mix Alpha था कुछ वैसे ही मिल रहा है rumor से कि एक नया foldable phone होगा Xiaomi का या फिर एक altogether different phone होगा जो आपको देखने को मिल सकते है तो यहाँ पर दोस्तो Honor की तरफ से cover आ रही है Honor 9X फाइनली कल इंडिया में launch हो जाएगा अब देखते हैं कि क्या होता है क्या price होती है और उस price पर पहला pop-up camera वाला phone होने वाला ऐसा होगा और मैं आपको live link जा रहा हूँ YouTube की और अपने इसकी को कहा की Facebook की हाँ दोनों की description में आप जाके बने रहना कदी जाके जरूर से इसका live event भी देख लेना तो यहाँ पर दोस्तो चाइना ने record break कर दिया है world का सबसे पहला bullet train मतलब driverless bullet train जो वो launch कर दिया है launch कैसे बोल सकता हूं मैं unboxing करते ना phone launch होते है आदध होगे launch कर दिया है हाँ बस लेके आगे एक नया train है जो driverless है bulletin bulletin तो उनके पास थी लेकिन यह driverless है fastest train है साड़े 300 km per hour की speed पर चलेगा यह Beijing से निकलेगी उनकी capital है वहाँ से जो की जाएगी एक और city है जांग जियों जांग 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 इसी कुछ city का नाम है तीन गंडे पहले लगता है लेकिन इससे 47 मिनिट में वो जाएगी जो train है उसमें 5G मिलता है 5G का network है और साथ में touchscreen control panel है 2700 में sensor से पूल एकदम VIP class वाली train लेकिन driverless वापर बैटन से पहले 50 वार सोचूँगा बहुत घबरा रहा हूँ अभी इंडिया में ऐसे आजा तो बढ़िया रहेगा अभी पहले bullet train तो आ जाए फिर driverless आ जाए लेकिन क्या खायल है दोस्तों उसक 2nd generation चल रहा है अभी 3rd generation जो है शायद यह उसी को आप बोल सकते हैं जो बताया है कि उसमें ऐसे touch sensors होगे जो हाथ लगाती पैचान जाएंगा कि आप क्या कर रहें क्या नहीं कर रहें उससे हिसाब से वो चीज़े recommend करेगा प्लस उसमें camera embedded होगा camera pencil के अंदर और साथ में fingerprint sensor हो यह कुछ करना unlock करना तो यह बाप रहें बाप Apple pencil ऐसे तो थी महंगी यह आ जाएगा तो फिर तो इसके लिए अलग से kidney देने पड़ेगा थोड़े बाद उपर के एक-दो हिससे देना पड़ेगा ऐसा लग रहा है एपल की 3rd generation वाली pencil क्या बात है कस्टमाइज आइकन स्टाइल एनिवेटेड वालपेपर डूल यह फोन कनेक्शन स्मार्ट साइट बार प्राइबर इंफोमिशन प्रोडेक्शन स्क्रीन ओफ डिस्प्ले डार्क मोड वा प्रेजेंटिंग रियल्मी यूई एक नया टीजर आज रियल्मी ने दाल दिया है ट्विटर पर और मैं बहुत ही जल्दी इसके बर एक वीडियो बनाने वाला हूँ कि बहुत सारे फोंस में भी बीटा में राने वाला है आप भी जाईए होंगी कम्यूनिटी पर जाके इसके लिए अप्लाई कर लीजिए बहुत कुछ होने वाला है वैसे कुछ खास देख सकते हैं हाँ दोस्तों लगे हाँ तो अगर कलरों इसकी बात है तो धिमाग सिर्फ निकल गया था ओपो का F15 भी हमारे पास आ चुका है यह है इसका डपा ओपो F15 यहां पर लिका है 8128 क्या बात यार अच्छा ठीक है तो यह कुछ यहां पर आ चुका है अन्बॉक्सिंग अन्बॉक्सिंग चालू गया जिसकी अंडर डिस्प्रे है वो तो ऐसी उन्होंने पोस्टर में बता दिया था वैसे आप एक्साइट है आप मुझे कमेंड करके बता सकते हैं यह आपको बता है कि दोस्तों Google Maps यह जो एप है यह जो सर्विस गूगल की तरफ से आपको मिलत है अगर आपको पसंद है तो जरूस वीडियो को लाइक करिए मैं से आप लोगों को ऐसे ही अपड़ेट करता हूंगा मिलते हैं आप से गली वीडियो में किने वीडियो को साट तेले और वेट डे एंड और ऑल्वेस कीप स्मालिंग थोड़े दिन में फिर बहुत सार चें झाल तो सुदें दूस्माब लोग कस्त sedं दूस्माब लोग..